मेरा नाम एक्रा है, मेरी उम्र 29 साल की है, मेरे अबबा सरकारी मुलासिम थे, अम्मा घरे लुखादों थी, मेरी दो बहने और दो भाई हैं, अम्मा अबबा की शादी हुई तो सब अम्मा से बहुत प्यार करते थे, सिवाए दादी और एक चचा के, मुझे आज तक इस बात पैदाईश पर खुशियां की जाती है, पहली अलाद होने पर अम्मा अबबा ने बहुत लाड उठाए, दादी मुझे भी पसंद नहीं करती थी, लेकिन अबबा ने और अम्मा ने हमेशा उनकी इस्दत करना सिखाया, अम्मा अबबा ने हमेशा सच बोलना सिखाया था, क कभी इतनी नौबत नहीं आती थी कि अम्मा से या किसी से भी जूट बोलना पड़े, अम्मा ने इतना ताकतवर बनाया था कि अगर गलती हो जाती तो उसको मानने में कोई कबाहत महसूस नहीं करती थी, अम्मा ने पढ़हाई लिखाई में हमारा कभी हाथ नहीं रोका था हमें मुकमल इजाज़त ही कि अपनी उदूद में रहते हुए किसी भी तरह की पढ़हाई कर लें, मेरी अम्मा मुझसे बहुत ज्यादा प्यार करती थी, लेकिन इतनी महबत होने के बावजूद भी मैंने कभी नाजायस खौहिशात का इज़ार नहीं किया था, इसकूल मे हमारी तरवियत में शामिल ही नहीं था, अगर कभी गलती से किसी को धोका दे देती, तो जल्दी से अपनी गलती मान लेती, अम्मा ने हर तरह से मेरी तरवियत अच्छी करने की कोशिश की, अब्बा ने हर आसाईश महया की, लेकिन अगर दोनों ना दे सके, तो वो मेरा न कि ऐसा इखतलाफ था कि अम्मा को चचा का बेटा मेरे लिए पसंद ना आया मेरी पढ़ाई अभी चल रही थी जब बहुत से रिष्टे मेरे लिए आये लेकिन मैं अम्मा को अपने चचा के बेटे से शादी करने का कहती तो वो भूट भूट कर रोने लग और वो एक ही बात कहतीं कि जिस इंसान ने तुम्हारी मा का मान ना रखा हो तुम्हारी मा की इज़त ना रखी हो तुम उसके बेटे से शादी कैसे कर सकती हो मैं जब अम्मा से चचा के बारे में बात करने लगती तो अम्मा मुझे डां चपट कर चुप कर वा देती एक रोज मैंने जब जि चचा मेरे घर रिष्टा लेकर आए और इत्यफाक से अपने चोटे बेटे के लिए ही मेरे घर रिष्टा लेकर आए अम्मा अबा को इस बात से कोई अतरास नहीं था अम्मा चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए चचा चची की आओ भगत में लगी रही मेरी एक हिनन थी जो मु मोशी से सुनते मेरी रूह लरस गई जब अम्मा ने चचा से बोला कि मैं तुम्हारा एक राज रख सकती थी बस अब मजीद मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं करूंगी जो तुमने मेरे साथ किया वो अच्छा नहीं किया बिगाड़ा था मैने तुम्हारा तुमने इतनी भी हाया नहीं कि कि मैं तुम्हारे भाई की बीवी हूँ अम्मा की बात पर चचा ने थोड़ा उलचकर जवाब दिया कि किस भाई की बात कर रही हो वो भाई जो मेरा सगा भाई है ही नहीं जिसको कूड़े से उठाया था उस भाई की बात कर रही हो चचा की बात सुनकर मे हद घुसा आया और उनके बड़े चोटे दोनों बेटों से नफरत महसूस होने लगी थी मैं घुसे में कमरे में आई और अबबा के साथ आकर बैट कई मुझे चचा के बड़े बेटे पर भी घुसा था कि एक बार भी उसने इस रिष्टे को रोकने की कोशिश नहीं की और ना वो खुद आया चची ने मुझे प्यार किया और मेरी उंगली में अंगुठी पहनाने लगी तो मैंने अबबा को देखते ही अपना हाथ पीछे कर लिया सब लोग हैरान मेरे सामने खड़े मेरा चेहरा देख रहे थे अम्मा भी हैरानगी से मुझे देख रही थी मेरा होने वाला मंगेतर भी हैरानगी से मेरी तरफ देखने लगा मैंने अबबा से कह दिया कि मुझे यहाँ शादी नहीं करनी मेरे सारे बड़े मेरी तरफ मूँ खोले देखने लगे मेरी दादी ने अम्मा की तरफ देखा और बोलने लगे जैसी मा थी वैसी ही बेटी निकली जैसा बाप वैसी बेटी अम्मा ने रोकना चाहा तो मैंने अम्मा का हाथ थाम लिया और उनको दादी को रोकने से मना किया, अम्मा ने मुझे घूर कर देखा, लेकिन मेरी जात पर बिलकुल भी फर्क नहीं पड़ा, चचा और चची भी वहां से चले गए, मैंने अम्मा से बोला कि मुझे जहां मर्जी ब्यादे, लेकिन चचा की घर मुझे शादी करनी ही नही अम्मा सारा दिन दादी के बाद पर आंसू बहाती रही लेकिन इस बार मैंने भी अम्मा से कुछ ना पूछा क्यूंकि मैं जान चुकी थी, अम्मा के आंसू के पीछे का रास, अम्मा ने अबबा से बोला कि चचा को मनाएं और दुबारा रिश्टा कर ले, लेकिन मैंने इस बार मेरी किसी ने ना सुनी और अम्मा ने मेरा रिश्टा चचा के छोटे बिज़े से तैकर दिया, मैं इस रिश्टे से खुश ना थी, लेकिन इस बार अम्मा ने मुझे अपनी खुसम देखा, खामोश रहने का बोला, वक्त गजरता गया, इस रिश्टे से सब ही लेकिन मैंने अम्मा को अपने अतमाद में लेकर सब कुछ बताया और फैसला भी बता दिया कि मैं जाना चाहती हूं मिलने, अम्मा को खुशी हुई कि मैं अपने मंगेतर से मिलने जा रही हूँ, क्योंकि मैंने अम्मा को बस इतना बताया था कि मेरे मंगेतर ने मुझे बा काफी गहरी सोच में गुम था या फिर जान बूज कर मुझे नजर अंदास कर रहा था मुझे समझने में बहुत मुश्किल होई क्यूंके मेरे जाने पर भी उसने कोई रद्धे अमल जाहर नहीं किया ना मेरी तरफ देखा, मैंने जब उसका नाम पुकारा तो वो एक दम चौंकिया मैंने सवालिया नजरों से अपने मंगेदर की तरफ देखा जैसे बोलने में मुझे कोई खासे दिल्चस्पी ना हो उसने मुझे हाथ के इशारे से बैठने को बोला मैं भी खामोशी से बैठ गई उसने मेरे सामने खाने का मैन्यू रखा तो मैंने साफ इंकार कर दिया कि मैं घर से खा कर आई हूँ जिस पर उसने नर्मी से सरहा में हिलाया और मैन्यू पीछे कर लिया एक एक गरम चायका का पीने के बाद मैंने उससे बोला कि बताओ अब क्या कहने को बुलाया है मेरी सोच भी वहां तक नहीं गई थी जहां तक मेरे मंगेतर की सोच गई थी मेरे मंगेतर ने बताया कि वो किसी और को पसंद करता है मुझे नहीं इसलिए वो ये मंगनी तोड़ना चाहता है मुझे अपने मंगेतर पर बहुत होसा आया तो उते तो उसके ताबुड़े जब मैंने बोला कि तुम किसी और को पसंद करते हो मैं नहीं इसलिए तुम खुद इंकार कर दो मैं इसमें कुछ नहीं करूँगी मेरे मंगेतर को लगा था कि अब की बार मैं भी इंकार कर दूँगी लेकिन मैं ऐसा क्यों करने को इंकार कर दे थी लेकिन अम्मा की गसम ने मीरी जबान रोक रखी थी मैंने मज़ीद अपने मंगेतर की कोई बात ना सुनी और खामोशी से उठकर वहां से चलियाई उसके बाद से मेरे मंगेतर की तरफ से भी मुकमल खामोशी थी और मेरी तरफ से भी हम में वो आखरी मुलाकात थी जो एक दूसरे के साथ हुई थी अम्माक सर कहतीं के बाहर कहीं मिल लो ऐसे अंडरस्टेंडिंग बढ़ती है लेकिन मैं उनको क्या बताती जहां अंडरस्टेंडिंग शुरू हुई नहीं हुई वहां बढ़ेगी क्या मिनट घंटों में घंटे हफ़तों में और हफ़ते महीनों में गुसरे और वो वक्त भी आ गया जब मुझे पिया देस रुखसत होकर जाना था मेरी शादी बहुत अजीब तरेके से हुई थी मेरा रिष्टा जिससे तैय किया गया वो शादी के रोज भाग किया शादी के रोज जब शादी के रोज जब सब निकाह के इंतजार में थे तब हर तरफ भगदर मस गई क्योंकि दुलहा हॉल से गायब था मैं दुलहन बनी कमरे में बैठी हुई थी जब मुझे ये खबर सुनने को मिली ये सुनते ही अम्मा हॉल में ही बेहोश होकर गिर गई जब अम्मा को होश आया तो अम्मा और अबा ने मेरा रिष्टा मेरे मंगेतर के बड़े भाई से कर दिया जिसको मैं पसंद करती थी और मौके पर निकाहो क्या सबने बहुत बातें करना शुरू कर दी लोग पहले ही इस बात पर बातें करते थे कि पहले चोटे बेटे की शादी क्यों कर रहे हैं बड़े की क्यों नहीं की मैं भी परेशान थी कि पहले चोटे के लिए रिश्टा मांगा, अब बड़े से क्यूं कर दिया, मुझे यकीन था कि कुछ तो है, जो चुपाया जा रहा है, मुझे घर लेकर जाया गया तो कुछ भी नहीं खास था, मैं ये रिश्टा करना ही नहीं चाहती थी, लेकिन अम्मा ने जब मेरे आगे जाला देखकर लगता था, जैसे यहां बर्सों से कोई नहीं रहता, बस मेरी एक नंद मुझे खाने का पूछने आई थी, जिस पर मैंने ना कर दी, तो वो वापस चली गई, मेरे शोहर ने मुझे बैचने का बोला और मुझे कहा कि कल तक मेरा सारा सामान इस कमरे में आ जा लाई और बदल कर सो गई, मेरा शोहर देखता ही रह गया, सुबह जब उठी तो शोहर कमरे में मौचूद नहीं था, रात कहां थी कैसे सोई मुझे कुछ यात नहीं था, क्यूंके सर बहुत भारी हो रहा था, मैंने चारों तरफ नजर दोड़ाई और कमरे की सैटिंग दे उने अंगराई ली तो शोहर को कुछ तेर बहलाने में नीचे चली आई, अभी नीचे आई थी के मेरी चची ने मेरे लिए नाष्टा निकाला, मेरे हाथ में अभी पहला निवाला था, जब किसी ने मेरे हाथ से वो निवाला च्छीन कर दूसरी तरफ रखा और मेरा हाथ मैं हैरत से अपने शोहर की तरफ देखती रही कि ये क्या हरकत थी लेकिन उसने संजीत की से नाश्टे का बड़ा शौपर मुझे पकड़ाया मैं खुट जाकर मेरे सापका मंगेतर के कमरे में रखे शोकेस में से मेरे कुछ बरतन निकाल कर लाया और उसमें नाश्टा डालकर नाश्टा करने को कहा मुझे बहुत हैरत हुई क्यूंकि मैं नहीं जानती थी कि मेरे शोहर की अपनी घरवालों के साथ बिल्कुल भी नहीं बनती चूंकि मेरी दादी भी इसी घर में रहती थी तो मेरे ऐसे टेबिल से उठकर आने पर काफी ज्यादा बोल रही थी जो आवाजें उपर तका रही थी मेरे शोहर ने तो जैसे कान बंद कर रखे थे मैंने हैरत से अपने शोहर की तरफ देखा जो खामोशी से मेरे साथ ऐसे नाश्ता कर रहा था जैसे अभी अभी कुछ हुआ ही नहो मैंने अपने शोहर से पूछा कैसा क्यों किया जिस पर मेरे शोहर ने साथगी से एक ही चवाब दिया कि जो चाहिए होगा आपने मुझे बताना है और अपना खाना अलग से बनाना है चाहे तो बाहर बने मेरे किचन में चीजे रख ले, जो चीज नहीं है मुझे बता दे, मैं ले ओँगा मेरा शोहर मेरे मुताबिक एक फैक्टरी में काम करता था, मैं अब उस पर इतना बोच नहीं डाल सकती थी पढ़ी लिखी थी, मैंने पहले दिन ही नौकरी करने का पूछा जिस पर मेरे शोहर ने साफ इंकार कर दिया और मैंने अपने शोहर से ज्यादा भहस नहीं की और चुप करके अच्छी बीवियों की तरहा रहने लगी एक रोज मेरा अम्मा से मिलने को बहुत दिल किया तो मैंने अम्मा से बोला कि वो मुझे मिलने आ जाएं लेकिन अम्मा ने आने से साफ इंकार कर दिया मुझे बहुत हैरत हुई फिर अम्मा ने बोला कि मैं अपने शोहर के साथ उनके घर चली जाओं रात मैं जब मेरे शोहर काम से आये तो मैंने उनको बोला तो उन्होंने कहा वो मुझे छोड़ाएंगे खुद नहीं जाएंगे मुझे अब इस बात पर बहुत घुस्सा आ रहा था कि ये क्या रास था जो खुलने का नाम ही नहीं ले रहा था मैंने अपने शोहर को भी इंकार कर दिया और अम्मा को भी अब मेरा कहीं जाने का दिल नहीं कर रहा था कई रोज गुजर कए मैं किचन से कोई सामान लेने जा रही थी कि चचा का हलका सा दर्वाजा खुला हुआ था और अंदर से दबी दबी घुस्से से भरी आवाजे आ रही थी पहले मैं नजर अंदास करके जाने रगी लेकिन चची नंद को बार बार उसको मारने के लिए जाती मुझे समझ नहीं आ रहा था आखिर चची नंद को मार क्यों रही है चाचा ने चची को कमरे से बाहर भेचा तो मैं जल्दी से वहां से चली गई लेकिन मुझे सारी रात तजस्स रहा कि ऐसा क्या हुआ है जो चची नंद को मार रही थी बागी सब के मुकाबले में मेरी नंद बहुत अच्छी थी मेरा खयाल भी रखती थी फिर ऐसा क्या हो गया कई रोज मुझे वहां पर गुसर गए मैं अमा से मिलने को उनके घर गई मेरा शोहर काम के सिल्से में शहर से बाहर था मैंने अपने चचा से कहा कि मुझे घर छोड़ाएं जिस पर चाचा मुझे घर छोड़ने चले गए अमा कर वईया चाचा के साथ बिलकुल नार्मल था अब मुझे फिर से हैरत हुई कि अम्मा चचा के साथ कैसे नॉर्मल रह सकती है जबके उन लोगों की आपस में बिलकुल भी नहीं बनती मैंने जब अपने शोहर को बताया कि मैं चचा के साथ अपनी अम्मा के घर आई हूँ तो मेरे शोहर ने इस बात पर मुझसे नाराज की इक्तियार कर ली कि मैं उनके अबा के साथ क्यों आई हूँ मैंने अपनी अम्मा से पूछा कि आपके चचा के साथ क्या इकतलाफात है जिस पर अम्मा ने पहले तो मुझे घौर से देखा जिस पर मैंने अम्मा को जाहर कर दिया कि मैं सब जानती हूँ जो उस दिन चचा निकिचन में खड़े होकर अबा के बारे में कहा था लेकिन मुझे आज वो रास जानना है जो चचा और आपके दर्मियान इختलाफ पैदा करता आया है अम्मा ने मेरी तरफ गूर कर देखा जिस पर मैंने अम्मा से बोला कि अम्मा मुझे सब जानना है और फिर मेरे शोहर से आप पहले तो शादी के लिए नहीं मानी फिर ऐसा क्या हुआ कि शादी के रोज आप लोगों ने मेरा रिष्टा उसी लड़के से कर दिया अम्मा ने लंबा सांस लिया और मुझे बताना शुरू किया अम्मा लोग चार बेहने थी अम्मा दूसरे नमबर पर थी और अम्मा की एक बेहन जो उनसे बड़ी थी दोनों एक से बढ़कर खुबसूरत थी मेरे चाचा मेरी खाला को पसंद करते थे लेकिन मेरी खाला की बच्पन से मंगनी हुई भी थी जिसकी वज़े से खाला की तरफ से इंकार हो गया चूंके मेरी अम्मा भी बहुत खुबसूरत थी तो चचा ने अम्मा के लिए भी रिष्टा भेजा लेकिन अम्मा ने भी इंकार कर दिया चचा ने अम्मा को एक रोज एगवा किया और दिन भर अपने पास रखा अम्मा रोती रही के मुझे जाने दो लेकिन चचा ने अम्मा को नहीं जाने दिया दिन गुसरा अगले रोज जब अम्मा घहर आई तो नानी अम्मा के घम में इस दुनिया से जा चुकी थी लोगों ने अम्मा को बदकिरदार और नजानी क्या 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 कहा अमा अपनी पाकिश्गी का सब को यकीन दिलाती रही लेकिन किसी को अमा पर यकीन नहीं आया मेरे अबा को जब नानी के बारे में पता चला तो अबा ने चचाचा के खिलाफ पुलीस में केस कर दिया और चालिसवे के बाद बाइजज़त औ एहतराम से अम्मा का हाथ मांग लिया, नाना बूर है हो चुके थे, कुछ लोगों की बातों नाना को तोड़ दिया था, इसलिए नाना ने भी साधगी से अम्मा का निकाह अबबा से कर दिया, जबके चाचा और दादी इस रिश्टे पॉलिश किया करते थे, लेकिन दादी कुछ अजीब तबियत की मालकिन थे, तब ही अबबा को कुबूल नहीं किया, हमेशा उनको अपने सगे बच्चों से दूर रखा, सब काम उन से लेने के बाद भी अपने दूसरे बच्चों को आगे-ागे रखा, इतहवार पर जब और फुपो नए कपड़े पहनते तो अबबा को चचा के पुरानी शलवार कमीज पहनने को मिलती, जो अकसर उनको पूरी भी नहीं होती थी, लेकिन अबबा ने कभी भी इस बात का बुरा नहीं मानाया था, फिर अमा ने भी चचा का खुसा चचा की हग तक रखकर अबब चचा को अपनी अमा का गातिल समझती थी, इसी बिना पर अमा ने कभी चचा को माफ नहीं किया था, और अपना मौमला अल्ला के सुपूर्ट कर दिया था, मुझे अपनी अमा पर जी भर कर प्यार आया, मैं एक औरत होने के नाते जानती हूँ कि एक औरत की इज़त उसके कितने माइन रखती है, मैंने अमा से पूछा कि जब मैं कहती थी, कि मुझे अपने कजन से ही शादी करनी है, तो आप इंकार कर देती, फिर उसके छोटे भाई से मेरा रिष्टा तैक कर दिया, और पिर जब वो शादी के रोस भाग गया, तो ऐसा क्या हो गया था, जो आप अमा ने मेरी शादी छोटे के साथ तैकर दी, लेकिन बड़े से नहीं की, लेकिन शादी के रोस जब चचा का छोटा बेटा भाग गया, तो अमा को अपनी और मेरी इस्दत बचाने के लिए दूसरा कोई रास्ता नजर नहीं आया, और मेरी शादी मेरी महबबत से ही कर दी इतना बड़ा रास खुलने के बाद में पहले जैसी नहीं रही थी, मेरे अंदर बहुत बड़ी तबदीली आ गई थी, मैं वो नहीं रही थी जैसी में थी, लेकिन मुझे अपने शोहर से कोई शिक्वा नहीं था, मेरा शोहर कभी बाप नहीं बन सकता था, ये सुनकर पर कपड़ा डाला और अंदर चली गई। जब मेरा साबका मंगेतर किसी लड़की के साथ घर लोटाया। जो बहुत गोर से अपने भाई को देख रहे थे जो ढीट बना अपनी जगा से हिला तक नहीं था। उधर चची ने नई दुलहन का मार मार कर भरता बना दिया था। अगर कोई मुझसे बात नहीं करता था तो कोई मुझसे कहता भी तो नहीं था। मेरी नन जिसकी शादी नहीं हुई थी चची के साथ उसका रवय भी बहुत अजीव था। अब नहीं आने वाली दुलहन भी रोज तरह तरह की बाते सुनती थी। मेरी चची घर से बाहर नहीं जाती थी। मेरी चाचा जब-जब काम के सिल्सले में घर से बाहर जाते तब मेरी चची भी रात देर तक घर पर आती। मुझे बहुत हैरानगी होती के चाची जाती कहां है। घर आते ही मेरी चाची मेरी नंद पर हाथ उठाने लगती और वो मासूम खामोशी से मार खाया करती मेरी नंद जिसकी अभी शादी नहीं हुई थी उसका रिष्टा आया लेकिन नंद ने रिष्टे से इंकार कर दिया और कमरे में जाकर बंद हो गई रिष्टा देखने वालों ने हैरांगी से सब की तरफ देखा तो मेरी चाची ने सब को कह दिया कि मेरी बेटी हामला है और वो कमरे में जाकर बेहोश हो गई है मैंने हैरत से चाची की तरफ देखा कि चाची ये क्या कह रही है कोई अपनी सगी ऑलाद के बारे में जूट क्यूं बोले का मेरे शोहर को घुसा आया और उन्होंने जाकर मेरी नंद से पूझा कि क्या मास्थ बोल रही है तो पहले मेरी नंद मेरे शोहर की तरफ देखती रही बात थम गई घर भर में कोई नंद से बात नहीं करता था बत्ता दादी काफी राजी थी इस तमाशे से कुछ दिन गुजरे तो एक और रिष्टा आया मेरी नंद कमरे में बंद हो गई मैं जब सब के सामने गई तो वो लोग मुझे लड़की समझ कर अपने बेटे के लिए पसंद कर बैठे जब उन्होंने कहा कि हमें रिष्टा मंजूर है तो सब को बहुत हैरत हुई क्यूंकि अभी तक नंद को तो देखा ही नहीं था हैरत का जटका तब लगा जब लड़के की माने मेरे हाथ पर कुछ पैसे रखे और मेरे सर पर प्यार दिया मेरी चाची ने बताया कि यह मेरी बहू है बेटी नहीं तो लड़के की मा कुछ मायूस और शर्मिन्दा हो गई और वापस जाकर बैठ गई मैंने हाथ में पकड़े पैसे लड़के की मा को देने चाहे तो उन्होंने लेने से इंकार कर दिया और बोला कि हमारी तरफ से तोफ़ा समझ कर रख ले लेकिन मैंने उनका शुक्रियादा करके पैसे उनकी हथेली में रख दी है जब लड़के बालों ने नंद को बुलाने का कहा तो मेरी चाची ने बताया कि मेरी बेटी तो हामला है, इसलिए वो ये रिश्टा नहीं कर सकती, मुझे फेर से बहुत अजीब लगा, नंद को देखकर लगता ही नहीं था, कि वो हामला है, तभी चाची जल्दी से कमरे में गई और ना जाने अलमारी में से क्या तलाश करने लगी मैं अभी तजस्स के मारे उनके पीछे गई और उनको देखने लगी जान तो तब निकली जब चाची कोई दवाई खा रही थी और खाते ही वाश्रों में चली गई मैंने उनके जाते ही अलमारी खोली तो मेरी जान नि एक रोज फिर से रिष्टा आया तो मेरे शोहर मेरी नंद का निकाह करवाने लगे लेकिन मेरी नंद जल्दी से मेरे पास आई और मेरे आगे हाथ जोड़ने लगी कि ये शादी रुकवा दे वरना मेरी मा मर जाएगी। मैंने अपने शोहर से बात की कि सास ऐसा क्यूं कर रही हैं जिस पर मेरे शोहर ने लायलमी का मुझाहरा किया। मैंने कमारी बेटी को हामला बना दिया और उसकी शादी के उमर गुजार दी अब देवरानी के बच्चे को अपना खून मानने से इंकार कर रही हैं। मेरी नजर अपनी सास पर ही होती थी एक रोज रात के वक्चाचा के कमरे का दरवासा खुला हुआ था। मैंने जब अंदर जहांकर देखा तो मेरी रूह काम कई जब चाचा मेरी सास को कुर्सी से बांग कर मार पीट रहे थे और वो रोती हुई चीख रही थी। मैं जल्दी से पूरा दरवासा खुल कर अंदर गई और चाचा को रोकना चाहा लेकिन चाचा ने नहीं रुकना था। मेरे शोहर ने जब चाचा से पूछा कि अम्मा को क्यों मार रहे हैं तो चाचा की बात सुनकर मेरी जान ही निकल गई जब चाचा ने बताया कि मेरी बीवी हामला है और पिछले साथ सालों से ऐसा ही होता आ रहा है। मेरी नन्द की शादी भी चाची की वज़ा से लेट हुई क्योंकि जब नन्द का रिष्टा आता था तब तब चाची उसको मार कर कहती थी के मेरी जगा तू हामला बनेगी वरना मैं अपनी जान ले लूँगी ये धमकी कारा मत रहती और मेरी नन्द खावोशी से खुद मेरी नन्द की जिस्चे का शादी हुई थी वो लोग बहुत अच्छे थाबित हुए नन्द को पलकों पर बिठा कर रखते अब जब कभी हम उससे गुसरे वक्त के लिए दुख का इजहार करते तो वो मुस्कुरा कर हमें दुख करने से मना करते थी और हमेशा यही कहती कि अगर मैं इतना सबर और इंतजार ना करती तो आज मुझे इतना अच्छा सुस्राल और इतना अच्छा शोहर ना मिलता जो होता है अच्छे के लिए होता है हर काम में अल्लह की क्या मसलेहत हो कोई नहीं जानता और ये बात हर कोई नहीं जानता चाची को पागल खाने भेजा जा चुका था चाचा को फालिश का अटैक हुआ तो वो बोलने और चलने फिरने से मासूर हो गए दिन भर बिस सर पर पड़े रहने से उनका जिसम गल चुका था कोई उनकी फिकर नहीं करता था अगर वो दिन भर के भूके थे तो कोई खाना खिलाने नहीं जाता था क्यूंकि उनका जिसम गल जाने की वज़ा से बदबू छोड़ चुका था ऐसे में मैंने चचा का खयाल रखा और उनकी खिदमत की मेरी अमा जब जब घर आती तो चचा कांपते हुए हाथ जोड़कर उनसे मौफी मांगते और उनसे चूटे अलफाज में अपने गुना का इकरार करते अमा ने चचा को मौफ कर दिया था मुआफ करने की देर थी, चचा एक हफ़ते के अंदर अंदर इस सुनिया से चले गए, मेरा देवर अपनी बीवी को तलाग दे चुका था, और अब तनहा कभी धर तो कभी धर भीरता, मेरी दादी अपने जवान और लाडले बेटे की मौद में आधी हो गई थी, मेरे अबब नहीं होगी, दे देगा, अकेले रह रह कर धक जाती हूँ, तो मेरे शोहर और मैंने फैसला किया कि किसी यतीम खाने से किसी छोटे बच्चे को एडॉप कर लेते हैं, लाखों लोग मरते हैं और बच्चे यतीम खानों में रूल जाते हैं, ये नेकी भी, शायद अल्ला को पसंद आ जाए, अगर किसी यतीम की कफालत हम कर लेंगे, तो मेरे शोहर को मेरी बात पसंद आ गई, और हमने एक बच्चा ये डॉक्टर लिया, अल्ला ने हमें बहुत रिस्क दिया, हमें अपने सबर का फल अल्ला की दी गई, हर निमत के बतले मिल चुका था, आज भी सो पूल के मताबक मैं कमरे में बैठी ना जाने क्या सोच रही थी, लेकिन तब ही जोड़ जोड़ से दर्वाजा खटकने लगा, मेरा दिल बेचैन होने लगा, और ना जाने क्या क्या और कितनी कितनी दुआएं करके, मैं कमरे के दर्वाजे की तरफ बढ़ी, और डढ़ते मेरी शिकायत ना करियेगा, मुझे बहुत डांटेंगे हमारे शोहर, उसकी बात सुनकर मेरे सर में टीस सी कहीं उठी थी, कि इसका शोहर इसे डांटेगा, इसका शोहर या मेरा, किसका शोहर है वो, मैं किसी भी नतीजे पर ना पहुंच सकी, और आँखे खोलते हुए नफ पी में सरहे लाने लगी और बोली कि मुझे जरूरत हुई तो मैं खुद ले सकती हूँ, मैं यहां किसी की महताज नहीं हूँ, तो वो चेहरा लटका कर वापस जाने लगी, और दर्वाजे से मुड़कर फिर बोली, कि मैं बाहर ही हूँ, बता दीजिएगा, ये कहकर वो कम ही लमहात मेरे जहन में आए, आँखों में आंसू आ गया थे, लेकिन मैं उन आंसूं को बाहर निकाल कर कमजोर नहीं बनना चाहती थी, इसलिए खामोशी से जब्द करती रही, अभी उस लड़की को गए आदा घंटा ही गुजरा था, कि मेरे मुबाइल पर किसी की कॉल आ कर रहे थे, कि एकदम से खामोश हो गए, और बोले, बेटी तुम आ गई हो, तो कुछ वक्त यहीं बैठ जाओ, तुम्हारा दिल बहल जाएगा, मैं उनकी बात मानते हुए वहीं बैठ गई, वो मुझे बताने लगी किस तरह मेरे शाहर ने उन तीन लड़कियों को अपनी महबत के शकंजे में फसा कर उन से शादी की, और पैसा बटोर कर बाहर चला गया, यह सुनकर मुझे और भी अजियत होने लगी, क्योंकि वो मुझे से महबत का दावा करता था, यानि उसकी महबत जूटी थी, सब धोका था, जैसे तैसे करके खुद के जजबात पर काबू पाकर अपने तासरात नार्मल रखते हुए, मैं वहाँ से उट गई, और नंद के कमरे से निकलने से पहले वापस मुड़कर अपनी सास से पूछने लगी, क्योंकि खाना आज मैं बनाओंगी, आप मुझे बता दें क्या बनाना है, तो वो मुझे अपने पास बुलाकर कहन तुम जाकर आराम करो, अभी तुम्हारी शादी को दिन ही कितने हुए है, उनकी बात सुनकर मैं बजद हो गई और खाने का पूछती रही, लेकिन वो दोनों बिलकुल ना मानी, और मुझे जबरदस्ती कमरे में आराम करने भेज़ दिया, और कहने लगी, जिने तुम्हार शाहर तुम्हारी सौतने बना कर लाया है न, उन्हें उनकी जिम्मेदारी भी निबाने दो, तुम फिकर ना करो, हम तुम्हारे साथ है, जब तुम्हें जरूरत पड़ी तो हमें अपने साथ पाओगी, अपनी सास की ये बात सुनकर मेरी आंखों में आंसु हो गर, और खाई देता था, वो बिलकुल मेरी वैसे ही केर करती थी, जैसे मेरी मा किया करती थी, लेकिन एक गलत फैसला मुझे कहां ले आया था, मैं जितना मर्जी आगे बढ़ जाओं, मगर ये सोच जहन से निकल नहीं पाती थी, और पिर देखते ही देखते शाम हो गई, मेरे मेरग दिया है, अगर फिर भी जरूरत पड़े तो आवाज लगा देना, उनकी बात सुनकर मैंने बेजारी से मूँ फेर लिया और तजबी करने लगी, लेकिन ये कहकर वो तीनों वहां से चली गए, मुझे उनकी बातों की लाजिक बिलकुल समझ में नहीं आती थी, उन तीनों में इत्तफाक था या वो इत्तफाक से चलती थी, शायद तीनों ने एक दूसरे को अपने दुख सुप का साथ ही बना रखा हूँ, आखिर जियात्ती तो उन तीनों के साथ भी हुई है, यही सोचकर मैंने फैसला किया था कि जो भी हो जाए, अब मैं उन से तमी क्या एक ही कमरे में गई है, यह देखकर मैं बहुत परिशान हो गई, कि आखिर क्यों वो तीनों एक ही कमरे में रहती हैं, लेकिन दमाग पर ज़्यादा जोर नहीं दिया और जाकर दर्वाजा खटखटाने लगी, कि कोई तो बाहर आएगी, फिर उन से कमरे में जाकर माफ कर दर्वार ज्यास हो गई होगी, फिर मैंने सोचा कि नन्द के पास जाकर पूछती हूं, वो तो जानती होगी, लेकिन ना जाने किन ख्यालों में खो गई और नन्द के कमरे के सामने से होकर वापिस आ गई, लेकिन पूछ ना सकी उन से कुछ, अगली सुछा मेरी आँख तो कमरे से बाहर निकल कर देखा तीनों अपने अपने कामों में मसरूफ थी और साथ ही साथ नजाने क्या आपस में बड़बडा रही थी मैं फॉरन कमरे से बाहर निकली और उनके पास पहुंची लेकिन मुझे देखते ही तीनों की तीनों खामोश हो गई मैंने पूछा कि क्या बोल रही थी तो आगे से कहने लगी कि बाजी काम की बात कर रहे थे फिर मैं उनकी इस बात को नजर अंदास करते हुए पूछने लगी कि ये रात को तुम तीनों कमरे में गई तो मैं भी पीछे ही थी और फिर बार बार दर्वाजा बजाया लेकिन तुम में से कोई बाहर में आया खैरियत थी क्या तीनों ही कमरे में जाते साथ कहां गुम हो गई थी क्या दर्वाजा बजने की आवाज नहीं आई थी ये सुनकर पहले तो तीनों के चेहरे के रंग उड़ गए और तीनों एक दूसरे की शकल देखने लगी उनी में से एक लड़की के चेहरे पर हलकी शातिराना मुस्कुराहट उभरते साथ ही गाइब हो गई और फिर वही हिम्मत करते हुए बोली कि बाजी क्या आपको कोई काम था तो मैंने जवाब दिया कि ये तुम्हारा मसना नहीं है और फिर इतना कहकर मैं कमरे में आ गए अब मेरी सोच बार बार भटक कर उनकी उड़ी रंगत पर जा रही थी ऐसा क्या था जो ये लोग छुपा रहे थे मैं खोज लगाना चाहती थी लेकिन ये काम मैं अकेली नहीं कर सकती थी इसे ये फॉरन दुबटा ओर कर सास और नंद के पास चली गए और उनके पास जाकर बैट कर सांस ली फिर सारी बात अलिप ता ये उन्हें बता दी मेरी सास खामोशी से मेरा चहरा देखती रही और नंद बोली कि भावी आपको इस सब में पढ़ने की जरूरत नहीं हम जानते हैं वो क्या करती है आपने कभी देख लिया तो आप भी उनको कभी देखना पसंद नहीं करेगी जैसा आपने उन्हें और अपने शोहर को समझ रखा है ना वैसे ये लोग हैं नहीं मैंने बहुत बार पहले भी आपको समझाने की कोशिश की है और अब भी एक बहन होने के नाते कह रहे हूं कि आप उन तीनों से दूर रहें आपको नहीं छोड़ेंगी जो बेवपाई उन्होंने बरदाश्ट की है भाई की वही आप भी बरदाश्ट कर रही है और वो आपको भी अपने पीछे लगाकर आपको भी अपने जैसा करना चाहती है आप बस दूर रहें अपनी नंद की बात सुनकर मुझे याद आया था कि उन में से किसी के चहरे पर बात करते हुए कोई मुस्कुराहट भी थी मैं फॉरन सब कुछ समझने लगी थी यानि वो तीनों देखने में ही मासूम लगती है लेकिन उनकी हरकत है वो मुझे फंसाना चाहती है नहीं नहीं मैं नहीं फंसूंगी लेकिन दिल में कहीं ख्याल आया एक दफ़ा चेक करने में क्या हर्ज है यही सोचकर मैं वहां से निकली और असर से कुछ लम्हों पहले उस कमरे के करीब गए आसपास देखा तो कोई नजर नहीं आया इसलिए फॉरन हाथ बढ़ा कर दर्वाजा खोलना चाहा तो दर्वाजा भी लॉक्ट मैं यह देखकर परिशान के यह वाहिद दर्वाजा है जो इस घर में आने के बाद मैंने लॉक्ट देखा है वरना पहले तो ऐसे नहीं हुआ था मैंने दो से तीन बार हैंडल गुमाया मगर सब बे सूट मैं तभी पल्टी के सामने से उन टीनों में से एक लड़की खड़ी थी उसे देखकर मैं एकदम डर गई और सीने पर हात रखकर कहने लगी तुम्हें तमीज नहीं है पीछे से कौन आता है तो वो यह सुनकर जवाब देते हुए बोली आपको तमीज नहीं है आप हमारा कमरा हमारे पीछे से चेक करने आ रहे है वैसे अगर इसे चेक करना है तो हमारी नंद से बात करें उन्हीं के पास चाविया होती है इस कमरे की उस लड़की की बात सुनकर मेरा दमाग तो जैसे रुक ही गया था कभी ये कर, कभी वो कर, कभी इदर जा तो कभी उदर परिशान हो चुकी थी मैं लेकिन मुझे हाकीकत तो जाननी थी इसलिए फौरण अपनी नंद के कमरे की तरफ गए जहां सास पहले ही मौजूद थी लेकिन अभी मेरे कदम कमरे से बाहर ही थे के मुझे सास और नंद की गुफटगू सुनाई थी क्लियर तो नहीं लेकिन इतनी जरूर समझ आ रही थी जिसे जोड कर मैं बहुत कुछ समझ गई थी उनकी बात सुनकर मेरे दिल और दमाग में खौफ सा वैट क्या था लेकिन चेहरे के तासुरात नॉर्मल रखते हुए अंदर गई और जाकर सब कुछ बता दिया मेरी सास तो मना करती रही के नहीं इसे कमरे में मत बेजो ये बच्ची डर जाएगी लेकिन मेरी नंद कहने लगी के माँ नहीं डरेगी आज इसे भी देख लेने दो कितना मना किया है मैंने लेकिन अगर इसने करनी ही अपनी है तो आएं भाबी मैं आपको आज उस कमरे में छोड़ ही हम मेरे दिल में कहीं ये बात थी कि एन मुम्किन है के अंदर मेरा शोहर हो इसलिए मैंने बहुत मिन्नत समाज़त की अपनी नंद की और बिला आफिर जब वो मानी तो आगे से कहने लगी कि डरना नहीं अंदर जाकर नंद की बाते मुझे और खौफ में मुक्तला कर रहे थी लेकिन मैं हम्मत नहीं हारी आखिर को अब शोहर को देखने का हक बनता था इसलिए मैं फौरन कमरे में गई एक दो चीज़ें पकड़ी और नंद के साथ उसी कमरे में जाने लगी कमरे के बाहर खड़े होकर नंद ने मुझे नसीहत की कि मगरिब होने में अभी टाइम है तुम अंदर जाते साथी कहीं छुप जाना फिर सब मालूम हो जाएगा मैंने ऐसा ही किया और अंदर जाकर उस अंदेरे कमरे में जहां जगा मिली वही छुप गई फिर जो ही तीनों मगरिब के बाद कमरे में आई तो मैं यह देखकर बेहोश हो गई कि वो तो मेरा नम फात्मा है और मैं एक अमीर घराने से तालुक रखती हूँ हम चार बहने और दो भाई थे गुजरते वक्त के साथ साथ हमारे छोटे भाई का इंतकाल हो गया और फिर हम बस पांच बहन भाई बच गए थे हम स्कूल में थे जब हमारे भाई का इंतकाल हुआ थे शुरू शुरू में हमारे हालात बहुत डाउन होते थे हम लोग मुश्किल से दो वक्त की रोटी खा पाते थे हलांके हमारे घर में मौजूद बाकी ताया और चाचू बहुत अमीर थे हमें अपनी गुर्बत पर बहुत शर्मिंदगी भी होती थी लेकिन शायद हमारे वालिद को किसी सहारे की ही जरूरत थी इसलिए जब हम छोटे थे तो हमारे एक चाचू ने हमारे अबा की बहुत मदद की और उन्ही के सहारे उन्हें दूसरे मुल्क भेज दिया हम जो आइंट फैमिली में रहा करते थे एक बड़ासा घर था महल नुमा दोनों इतराफ सीरिया खुबसूरत आली शान बड़े बड़े कमरे बड़ासा डाइनिंग टेबल एक ड्राइंग रूम सब कुछ पर्फेक्ट था और मजीद ये के सब वहां पर इतफाक से रहते थे लेकिन नजर लगते ताइम नहीं लगता देखते ही देखते हमारी दादी का इंतकाल हो गया जिसकी वज़ा से सब में इखतलाफात उठने लगी भाई भाई के दुश्मन बन गए इन सब के दौरान हमारा एक नॉर्मल जिन्दगी गुजारना बहुत मुश्किल था लेकिन अल्ला ने मेरे अबा को हिम्मत दी और वो बाहर जाकर हमारे अखराजाद भी पूरे करते थे और अगर उनके भाईयों में से किसी को मदद चाहिए होती थी तो वो उनकी भी मदद किया करते थे जिसने सब साहा था वो भला कैसे किसी को इस हालत में देख सकता था शायद यही अदा अल्ला को पसंद आई और हमारे अबा ने दिन, डुगनी, राद, चुगनी मेहनत करने शुरू करती जिसके नतीजे में हमारे हालात बहुत ज्यादा बतलने लगे अबा अमा ने हमारी बहुत बहतरीन तरवियत की थी और हमें सरकारी स्कूल में पढ़ाया था लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ हमने सरकारी से प्राइवेट तक का सफर तैय कर लिया था और फिर हम प्राइवेट स्कूल में पढ़ते प्राइवेट कॉलेज और प्राइवेट युनिवस्टियां ही जा रहे थे सब हमारे मा, बापने किसी किसम की कसर नहीं छोड़ी थी हमें खुश रखने की और जरूरियात पूरी करने की मैं अपने वाले दयान की दूसरे नमबर वाली बेटी थी अभी मैं यूनिवस्टी में गई ही थी के मेरी बेहन की मास्टर्स की डिग्री मुकमल हो गए और अबामा ने एक अच्छा रिष्टा ढूंड कर उसकी शादी कर दी अब चुंकि अगला नंबर मेरा था तो मैंने बहुत रोका अपने घर वालों को और उन्हें इस बात की शूरिटी दी थी कि मैं लव मेरिज करूंगी मगर मसला यही था कि मुझे प्यार होता नहीं था हर मर्द को देखतर यही लगता था कि बस आम सा है फ्रॉड है और भी तरह तरह के ख्यालात आते थे उन्ही दिनों में हमारी यूनिवस्टी में ही हमारी क्लास में एक नियो एड्मिशन आया जो के एक लड़का था और इंतहा का खुबसूरत था सब लड़कियां उसकी नजर को तरस्ती थी और मेरी दोस्तें भी ऐसी ही थी लेकिन मुझे इस सब में दूर दूर तक इंटरस्ट ना था बस आहिर तो अपनी जुबान से मुसलसल में यही अदा करती रही मगर अच्छा तो वो मुझे लगता था फिर आहिस्ता आहिस्ता उसने मुझे से बात करनी शुरू की कभी नोट्स लेता कभी कुछ पूछ लेता और फिर ऐसे ही चलते चलते हमारी दोस्ती हो गए यह पहला लड़का था जिससे मैंने दोस्ती की थी और वही मेरा हमसफर बना हमारे वक्त और समिस्टर्स की आपस में दोर चल रही थी यहां समिस्टर्स शुरू वहां खतम चार साल का अर्सा कैसे गुजरा पता ही नहीं चला और फिर युनिवस्टी के आखरी दिन उसने मुझे प्रोपोस किया मुझे और क्या चाहिए था फॉरन प्रोपोसल एकसेट कर लिया फिर आहिस्ता आहिस्ता उस लड़के ने मेरे वालदायन से बात की फिर बड़ों को मिलवाया और हमारी मंगनी कर दी क्योंके लड़का भी कमाता नहीं था बस नॉर्मल घराने से तालुक रखता था उसका कहता था कि पहले कुछ कमाऊंगा सेटल होंगा फिर शादी करूँगा हलांकि मेरे वालद को ये पसंद ना आया मगर मंगनी हो चुकी थी इसलिए खामोश रहे बिलाखिर वो लड़का चंद दिनों में ही अबबा ने दुबई भीजवा दिया अब वो वही रहता जॉब ढूंता था और उसे जल्दी जॉब मिल भी गई थी मजीब चंद महीनों के बाद लड़के वालों ने ये कह दिया के भाई लड़का सब कमा रहा है निकाह कर ले सिंपल और साथी रुखसती करते ना सिंपल निकाह और रुखसती पर भी अबबा नहीं माने अबबा मुझे कहने लगे के नहीं बेटा मुझे लग रहा है क्यों कुछ फ्रॉड हो रहा है लेकिन मैंने कुछ नकुछ करके नजाने क्या क्या कहकर अबबा को मनाया के जैसे वो कह रहे हैं वैसे कर ले और फिर वही हुआ अगले महीने की पहले जुमे को मेरा निकाह था तक्यारियां शुरू हो चुकी ति दर मुझे भी कहीं लग रहा था कि पता नहीं वो आएगा या वीडियो कॉल पर निकाह करेगा क्यूंकि ये शोशा भी उसी की मां का छोड़ा हुआ था खैर हो सो हो आज निकाह का दिना आगया था मैं बहुत खुश थी क्यूंकि मेरे मन पसंद शक्स से शादी हो रही थी एक पर्दे की यार में आमने सामने बैठे थे खैरियत से इजाबो कबूल का मरहला तैप आया और फिर ना जाने ऐसा क्या हुआ कि उसे एक अरजेंट कॉल आ गई और उसे वहां से फौरान निकलना पड़ गया मैं बहुत डर गए थी हलाके मैंने एक ही नज़र बस अपने शाहर को देखा था मुझे बहुत अफसोस हुआ लेकिन दिल में खुशी थी कि चलो वो निकाह के लिए आया तो सही ना लेकिन अंदर ही अंदर मुझे सब मजाख लग रहा था कि भला ऐसे कोई चंद मिनट पहले की दुल्हन अपनी को छोड़ कर जाता है लेकिन हवाईयां तो मेरी तब उड़ी है जब मेरी शादी की रात शोहर की जगा तीन और बोलीं कि हम तुम्हारी सौतन है और आज से हम तीनों ही तुम्हारी खिदमत करेंगी अब लोजाना शोहर की जगा वो औरते ही कमरे में आती ही और मगरिब होते ही एक कमरे में बंद हो जाती मैं बहुत परिशान थी कि मेरा शोहर क्यों नहीं आता मेरी नंद और साज दोना बहुत अच्छे थे मुझे शत्खा के कहीं उस कमरे में मेरा शोहर तो नहीं इसलिए एक दिन नन्द की मिन्नत करके कहने लगी कि मुझे मेरा शोहर दिखा दो तो वो मुझे अजीब नज़रों से देख कर बोली बाबी घबराना नहीं बस तुम पहले से उस कमरे में छुप कर बैठ जा सब मालूम हो जाएगा मैंने ऐसा ही किया जुही तीनों मगरिट के बाद कमरे में आई तो एक वीडियो वहां चलने लगी जैसे जैसे वीडियो चल रही थी मेरे हाथ पर कांप रहते मैंने वो पूरी वीडियो अपनी आँखों से देखी वो तीनों भी वहीं सामने सोफे पर बैठी तयार हो रहीं थी और सामने लगी स्क्रीम से मूँ फेर कर बैठी हुई थी मुझे उन पर ताजब भी था और वो वीडियो देखकर भी कुछ दिलो दमाख सुन पढ़ गया था मैं क्या करती इस सिचुएशन में मुझे क्या करना चाहिए था यानि शुरू से ही धोका मिल रहा था फिर हिम्मत जुटा कर मैंने अपना फून निकाला और यक टुक सामने चलती वीडियो को देखती और रिकॉर्ड करती जा रही थी जैसे ही वीडियो खतम हुई फून आफ कर दिया और फिर उस कमरे में एक मर्द आया जिस पर नजर पढ़ते साथ ही मैं बेहोश हो गए फिर जब आँख खुली तो मैं कमरे के हस्पताल में थी आँख खुलते साथ उपर लगे पंखे को देखती रही फिर पास पड़ी नर्स को नजरे घुमाई तो मालूम हुआ कि पास मेरी नंद और सास भी खड़े है लेकिन मैं खामोश नजरों से ही सब को देख रही थी जब नर्स चली गई तो मेरी नंद मेरे पास आकर मुझे कहने लगी कि भाबी देखा क्या करती है वो तीमो अब आइंदा नहीं कहेंगी आप कभी उनके कमरे में जाने का मेरी मानती ही नहीं तो अपनी करके देख ली न क्या नतीजा निकला भला अभी नंद बोली रही थी कि मैं उसे बीच में टोकते हुए सर्थ तासुरात से बोली बस कर दे मुझे पागल बनाना मैंने सारी वीडियो रिकॉर्डिंग कर ली है जो आपने चलाई थी और मैं जल्दी पुलिस को इंफॉर्म भी कर दूँगी ये सुनकर मेरी नंद और सास एकदम डर कर और मेरे पास आकर बोले कौन सी वीडियो भाबी मैंने का वही वीडियो जिसमें आप दोनों अपनी जुबान से मुझे सच बता दे वरना याद रखना मैं पुलिस को बताते हुए सास और नंद होने का रिष्टा तक भूल जाओंगी जल्दी बताएं नंद तो तब भी खामोश रही मगर फिर सास ने बोलना शुरू किया और बताया कि एक रोज पहले बेटे के दुबई जाने के बाद हम लोग कहीं मौल गए हुए थे रात का वक्त था घुपंधेरा संसान जगा ऐसे मैं एक गाड़ी हमारे रिक्षे के सामने आकर रुकी दोनों माँ बेटी परेशान हो गए कि आफिर कौन है ये लेकिन होश उड़ गए मेरे जब उसमें से एक खातून निकल कर हमारी तरफ बढ़ी और बेटी को खीचने लगी मैं एक दम से डर गई और मैंने छुड़वाने की कोशिश की तो उल्टा मुझे भी धंकिया देने लगी और फिर एन उस वक्त पर मेरा दमाख चला और मैंने उनसे डील कर ली के मेरी बेटी को छोड़ दें इसके बदले में मैं खुद आपको लड़कियां पहुँचाऊंगी आप बस मुझे अपना नमबर दे दे और भी नजाने क्या कुछ बोल रही थी मैं कुछ याद ने मुझे लेकिन हाँ उस ओरत को हम पर यकीन आ गया और बोली जल्दी लड़कियां पहुँच जाए नहीं तो याद रखना मैंने फॉरन सरहां में हिलाया और फिर उस ओरत ने हमारे पस जितने जेवरात थे सब चील लिए और वापस चली गए मैंने घर आकर बहुत सोचा इस बारे में लेकिन मसला ये था कि लड़कियां लाओंगी कहां से इसलिए मैंने दो तिम रिश्टे वालियों को अपने बेटे के रिश्टे की बात की फिर वो जो रिश्टा बताती वहाँ जाकर बेटे की बार डर्म कर आती तीन रिश्टे वालियां थी और तीन ही लड़किया मिली थी अब असल मसला था कि उन्हें अपने घर लाना कैसे है इसलिए मैंने एक आत्मी की यूट्यूब से ही आवाज रिकॉर्ड की और उन लड़कियों की बारी बारी इसी रिकॉर्डिंग पर आनलाइन मगर जूटे निकाह करवा दिया निकाह के बाद कोई भी रुखसती नहीं देना चाहता था लेकिन मैंने बहुत जोर जबर्दस्ती करके उनसे रुखसती ले ली थी अब जब वो लड़कियां हमारे घर आ गएं तो मैंने उस औरत को फून किया और कहा के लड़कियां ले जा किसके हाथ बिजवाँ तो वो आगे से कहने लगी कि खबरदार जो किसी को कानो कान भी खबर हो और फिर उस औरत ने मुझसे पूछा कि बताओ कैसे तुमने इतनी जल्दी तीन लड़कियां भी भसा ले तो मैंने उसे जूटे निकाह वाली सारी कहानी बता दी तो उसने पूछा कि क्या तुमने बेटे की तस्वीर दिखाई थी मैं बोली हाँ फिर वो औरत कहने लगी कि मैं रोज एक आदमी भेजूंगी जिसने तुम्हारे बेटे के जैसा मास्क पहन रखा होगा फिर जब उन तीनों को शियोरटी हो जाएगी तो तब उसी दिन वो उन तीनों को उठा कर ले आएगा मैं भी इस बात पर मुत्तफिक हो गई मगर मसला ये हो गया कि अब बेटे ने वापिस आना था निकाह के लिए अपने फिर मैंने इन तीनों लड़कियों को एक ही कमरे में बंद कर दिया और इने कहा कि तुम्हारा शोहर तुम लोगों को ऐसे आजमाना चाहता है और जो अच्छी निकली उसी को वो अपने साथ ले कर जाएगा इस तरह वो तीनों खामोश रही और तीन दिन अंदर कमरे में गुजा रहे था उन तीनों का निकाह आनलाइन मगर जूटा हुआ था ना जाने किसकी आवास थी लेकिन तुम्हारा निकाह सब के सामने गवाहान के सामने मेरे ही बेटे से हुआ था लेकिन किसी काम के तहट निकाह के फौरान बाद बेटे को कहीं बाहर जाना पड़ गया फिर उस रात हमने उन तीनों को बताया कि मेरे बेटे की ये बीवी है तो तबी से वो तीनों तुम्हे अपनी सौतन ही कहकर पुकारती है और तुम्हारी खिदमत में लगे हुई है ताके वो अपने शोहर को पसंद आ जाए और वो उन्हें ले जाए लेकिन ऐसा हुआ कि वो औरत जो लड़का भेजती थी बेटे का रूप धार कर जो आता था उसने तुम्हें देख लिया फिर वो औरत मेरे पीछे पड़ गई कि उसे अब चाहिए तो चाहरो वरना कोई नहीं और अपनी बेटी भी दो और घर वगारा सब कुछ हमारे नाम करतो मैं बहुत जादा डर गई थी अपनी बेटी को कैसे किसी ऐसे के हाथ में देदू जो लड़कियां फरोख्त करती हो भला फिर जैसे तैसे करके मैंने बजीद वक्त मांगा हूं और तुम्हें तुम्हेरे शोहर से गाफिल करके उनी लड़कियों की तरफ लगा दिया ताके तुम भी उनी के पीछे लगकर मेरे बेटे से तलाक ले लो और मैं तुम्हें आगे भेज सकूँ उस दिन कमरे में भेजने का मक्सद भी यही था कि तुम्हें तुम्हेरे शोहर की फेक वीडियोस दिखा सकूँ लेकिन उस दिन गलती से वो वीडियो चल गई जिसमें वो और आरत मैं और मेरी बेटी बैटकर लड़कियां स्प्लाइ करने की कोई बात कर रहा था और वक्त ने भी ऐसी बाजी पल्टी के अल्ला की तरफ से उसी वक्त वो लड़का भी आगया जो तुम्हारे शोहर का रूप धार कराता था और शायद तुम तभी इसी वक्त बेहोश हो गए थी हमें तो उन तीनों लड़कियों ने बात में बताया इसलिए हम तुम्हें लेकर हस्पताल आ गए और वो लड़का उन तीनों को अपने साथ उदर लेकिया है हो सके तो मुझे माफ कर देना मैंने अपनी बेटी को बचाने के लिए ये सब कुछ किया था मैंने सोचा था कि पुलिस को बताऊंगी मगर वो औरत ऐसी थी कि उसे फौरण इलम हो जाता कि मैं क्या करने वाली हूं इसलिए मुझे जो भी करना था होश्यारी से करना था ये सब कहकर मेरी सास खामोश हो गए और मैं मुसलसल पीछे किसी को देख रही थी जिसकी ताइद करते हुए मेरी सास और मेरी नंद ने भी पीछे देखा तो सामने मेरा शोहर और पुलिस खड़ी थी जिन्होंने सारी बात उनके मुसे सुन ली थी उन्हें डर था कि कहीं पुलिस उन्हें पकड़ न ले मगर वक्त अच्छा जा रहा था कि पुलिस उनके पास आए उस ओरत के अड़े का सारा एड्रेस लिया और मेरी सास और नंद को तहवील में लेकर चले गए क्योंकि उन्हें महज उस ओरत तक पहुंचकर बाकी लड़कियों को आजाद करवाना था फिर उन दोनों को भी छोड़ देते मेरे शोहर ने जब ये सब सुना और देखा तो मेरे पास आकर मुझे कहने लगा कि इतनी बद को मानी थी एक बार पूछ तो लेती लेकिन मैं महभबत से कहने लगी कि अब जो हो गया उसे भूल जाए अब जो वक्त आएगा वो बहुत अच्छा होगा आप मुझे माफ करतें गुजरे महीनों के लिए और फिर मेरे शोहर ने मुझे माफ कर दिया और चैन्द ही दिनों में मेरे सास और नंट भी छूट गया थे उस औरक काड़ा भी बंद हो गया था और उसके साथ काम करने वाले सब पकड़े गया थे और वहां मुझूद सारी लड़कियां भी आजाद कर दी गई थी मेरा शोहर हम सब को लेकर बाहर के मुल्क में ही जाना चाहता था लेकिन पुलिस ने मेरी सास और नंट को ट्रैवल करने से मना कर दिया था अब उन्हें सारी जिन्दगी इसी शहर में रहना था वो किसी दूसरे शहर में भी नहीं जा सकते थे और कुछ ही महीनों में मेरा शोहर भी मुझे अपने साथ ही बाहर ले गया अब हम खुशी खुशी अपनी जिन्दगी गुसार रहे हैं और मेरी सास और नंट अपनी गलती की सजाएं भुगत रहे हैं बेटे से दूर रहकर